Hello friends, मेरे youtube चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कक्षा ग्यारह का जो पेपर है विज्ञान के मूल तत्व वार्षिक परीक्षा के लिए। तो समय आपका तीन घंटे रहने वाला है, पूर्णांक सत्तर नंबर के रहने वाले हैं। नीचे कुछ निर्देश हैं, जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है सभी प्रश्न करने अनिवार्य हैं। अगर आपको एक लाइन भी आती है तो एक लाइन भी करें, हो सकता है आपका जो कॉपी चेक करने वाला एग्जामिनर है वो अच्छा हो, आपको नंबर दे दे, तो इसलिए एक भी प्रश्न को छोड़ना नहीं। और जैसे आपको पेपर मिले उस ऊपर रोल नंबर लिख दें आप। तो आइए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। अगर आपको किसी भी सब्जेक्ट में डाउट हो तो हमारा व्हाट्सअप नंबर है seven eight double seven eight nine double six four eight, ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है। कोई भी डाउट हो तो आप हमें मैसेज कर सकते हैं। और अगर आपको ग्रुप में जुड़ना है व्हाट्सअप ग्रुप में तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है, जाइए ज्वाइन कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखिए। तो पहला प्रश्न है आपका, घर्षण बल एक है, तो घर्षण बल क्या है? गति प्रतिरोध बल। दूसरा है, द्वितीय वर्ग के उत्तोलक में यांत्रिक लाभ होता है, तो इसमें होता है सर्वता। नेक्स्ट है, आदर्श मशीन की दक्षता होती है, तो आदर्श मशीन की दक्षता होती है एक। चार नंबर प्रश्न है, एक सरल लोलक का आवर्तकाल निर्भर करता है, तो यह निर्भर करता है लोलक की प्रभावी लंबाई पर। पाँच नंबर प्रश्न है, किसी पदार्थ को ऊष्मा देने पर पदार्थ का द्रव्यमान क्या होता है, तो कोई परिवर्तन नहीं होता है पदार्थ के द्रव्यमान में। प्रश्न संख्या दो है जिसमें आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। फर्स्ट है, जीरो डिग्री केल्विन को क्या कहते हैं, तो इसे कहते हैं परम शून्य ताप। दूसरा है, रदरफोर्ड ने रदरफोर्ड ने परमाणु संरचना को किसके समान माना है, तो उन्होंने माना है सौरमंडल के समान। तीसरा है, जल का पीएच मान कितना होता है, तो जल का पीएच मान होता है सात। नेक्स्ट है चार नंबर, दूध एक खाली जगह तंत्र का उदाहरण है, तो पायस तंत्र का उदाहरण है। चार नंबर है रक्त, सॉरी पाँच नंबर है, ये मिसप्रिंट हो गया। पाँच नंबर है रक्त खाली जगह कोलाइड है, तो रक्त प्राकृतिक कोलाइड है। नेक्स्ट प्रश्न संख्या तीन जिसमें आपको एक शब्द या एक वाक्य में उत्तर देना है। पहला प्रश्न है, आइसक्रीम में जिलेटिन क्यों मिलाते हैं, तो इसका जो आंसर है वह यहाँ रॉन्ग लिखा हुआ है, इसको ढंग से मिसप्रिंट हो गया है। दूसरा नंबर है, गोंद जैसी प्रकृति वाले पदार्थ क्या कहलाते हैं, तो ये कहलाते हैं कोलाइड। तीसरा है, चांदी के सल्फाइड एस का नाम लिखिए, तो ये होता है अर्जेंटाइट। चार नंबर है, बॉक्साइट से किस धातु को प्राप्त किया जाता है, तो बॉक्साइट से प्राप्त किया जाता है एल्युमिनियम को। पाँच नंबर है, सूचक किस प्रकार के यौगिक होते हैं, तो सूचक होते हैं कार्बनिक यौगिक। प्रश्न संख्या चार है जिसमें आपको सही जोड़े बनाने हैं। इसको देखने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लें, जिससे आपको हर वीडियो की अपडेट टाइम से मिल सके। और डिस्क्रिप्शन में हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक है, जाइए ज्वाइन कर लीजिए। प्रश्न संख्या चार में आपको सही जोड़े बनाने हैं।
तो ये सही जोड़े आपके सामने हैं, इनको सीधे सीधे आप याद कर लें। प्रश्न पाँच है, घर्षण बल किसे कहते हैं अथवा घर्षण के कोई दो लाभ लिखिए। प्रश्न छः है, परमाणु क्या है अथवा परमाणु के मौलिक कणों के नाम लिखिए। प्रश्न सात है, ताप क्या है परिभाषित कीजिए अथवा कैलोरी की परिभाषा लिखिए। प्रश्न आठ है, गुरुत्व से क्या अभिप्राय है अथवा वस्तु के भार तथा द्रव्यमान में अंतर लिखिए। प्रश्न नौ है, आयास क्या होता है अथवा यांत्रिक लाभ का सूत्र लिखिए। दस नंबर है, आदर्श मशीन क्या होती है समझाइए अथवा प्रथम वर्ग के उत्तोलक को उदाहरण सहित लिखिए। प्रश्न ग्यारह है, मूल मात्रक किसे कहते हैं अथवा मात्रकों में वांछित चार विशेषताएं लिखिए। प्रश्न बारह है, गतिक घर्षण का नियम लिखिए अथवा लुब्रिकेंट की उपयोगिता को समझाइए। प्रश्न तेरह है, सहसंयोजक बंध की विशेषताएं लिखिए अथवा ग्रोथस का आयरन सिद्धांत लिखिए। प्रश्न चौदह है, जल के शोधन में कोलाइड के अनुप्रयोग का वर्णन कीजिए अथवा मृदा कोलाइड से आप क्या समझते हैं, यह कितने प्रकार के होते हैं। प्रश्न पंद्रह है, खनिजों के चार गुण लिखिए अथवा खनिज एवं अयस्क में अंतर लिखिए। प्रश्न सोलह है, उर्वरकों के उद्देश्य लिखिए अथवा अच्छे उर्वरकों की विशेषताएं लिखिए। प्रश्न सत्रह है, भारत में अयस्कों की उपलब्धता को समझाइए अथवा सूचक कितने प्रकार के होते हैं, प्रत्येक का वर्णन कीजिए। प्रश्न अठारह है, तनों के भूमिगत रूपांतरण को उदाहरण देकर समझाइए अथवा जड़ें कितने प्रकार की होती हैं, प्रत्येक का वर्णन कीजिए। प्रश्न उन्नीस है, सरल यंत्रों की कृषि में भूमिका को समझाइए अथवा पैंच कितने प्रकार के होते हैं बताइए। प्रश्न बीस है, कृषि में मापन के महत्व लिखिए अथवा प्लवन के नियम व शर्तों का वर्णन कीजिए। प्रश्न इक्कीस है, सरल लोलक के नियम समझाइए अथवा न्यूटन के गुरुत्वाकर्षण नियम समझाइए। प्रश्न बाईस है, ऊष्मा तथा ताप से आप क्या समझते हैं समझाइए अथवा कैलोरी मापी का वर्णन कीजिए। तो ये इतने सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो इन सभी क्वेश्चनों को याद कर लें, रट लें, अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर दें जिससे वो भी तैयारी कर सकें। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके रखें। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। Thank you.